इसमें जब तक कानून बापिस नहीं होगा अनच्चित काली नड़ताल चलेगी इनकी बात सुनकर यकीनन आपका दिल भी पसीच गया होगा यह जो आप भी देख रहे हैं यह ड्राइवरों की भीड है जो अपने हग की लड़ाई लड़ रहे है यह प्रदर्शन कर रहे है दरसल मामला यह है कि हिट एंड रन सड़क धुलगटना मामले में नया कानून लाया गया है जिसमें इंडियन पीनल कोर्ड दो हजार तेईस में हुए संशोधन के पार एक्सिडेंट होने पर ड्राइवर को दस साल की सजा और साथ लाग के जुन्वाने का प्रापधान किया गया है अब केंदर सरकार द्वारा लाय जा रहे हिट एंड रन के नय कानून को लेकर कई राजियों में ट्रक ड्राइवरों और ट्रांसपोर्ट ओपरेटर्स द्वारा चक्का जाम किया जा रहा है अलग-अलग राज्यों में ड्राइवर अलग-अलग तरह से प्रोटेस्ट कर रही है लाट देंके से निकाल देता है बहले वह फोर विलर का ओ यह टू-विलर का ओ एक ट्रक का रराइवर हो है सब रोड जाम इनको दस साल के सज्ञागाप प्राउधान है हम किसे सरकार और कानून के खिलाब नहीं है पर नियम यह है कि कानून में संसूदन करें इसको लाके जुर्बाने की और ली जाए यह किसी भी बेटक करके सही काम करें यहार आदमी ट्राइवर जो करेता है परिवार पालने के लिए होता है ओर सबसे गरीबी स् impose मैं आदमी यहार मजबूरी और परिशाद की में ड्राइवर बनता है और यह साथ कि हार पर यह लोग अठर दिन 15 15 दिन विदेश विदेश भटकते घर की रोटी एक दिन ने घाप आते हैं तो यह लोग क्या बातर परिवार पाल रहे किस दुनिया में सर पर रखके कोई उपर निली जाता सिर्फ परिवार की जगे दुनिया में से जीत का जाता है यह विशु जी कहिसे लेएं और सिर्फ परिवार से बीज़ित पाइएं हम यह चाहते हैं कि जो दस साल की सजा है जो नियम करा है इसका समाधान या तो डंड करके पैसे में कन्वाट करें साल दो साल का करें कि दस साल का नियम कुंसा है मनक का मडर कर दो मनक का मडर कर दो मनक का मडर कर दो तो भी साल की सजा है समयना आप और दस अजार की नोपनी में आदमें दस लाग रुपय कहां से लाएगा जमीन बेचेगा के बीबी बेचेगा के माबाप बेचेगा क्या बेचेगा बताइए आ कानून मना रहा है उसमें ड्राइवर के लिए दस साल की सया और साथ लाग रुपे का जुरुबाना किया है ड्राइवर अपने बच्चों को कैसे कैसे पालता है कड़ी मेहनत करके और इसमें जब तक कानून बापिस नहीं होगा अनच्चित काली नड़ताल चलेगी को एक्सिडेंट होने पर दस लाख रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा प्लस दस साल की सजा जो कि अंदा कानून है अगर एक ड्राइवर के पास जो पांसतर रुपए कमा रहा है वो अपना परिवार पालेगा कि दस लाख रुपए देगा आपको अगर उसके पास कि पैसा होता तो नौकरी क्यों करता धंदा करता कोई जो कि इस कानून को सरकार को बदलना होगा और गाड़ी जो है मालिक की है तो यह कानून बनाना है तो मालिक के उपर बना है ड्रैबर के उपर ना बना है ना बना है जब तक कि हमारी मांग पूरी नहीं होगी यह कानू बदले का नहीं तब तक कि हम हर ताल पे रहेंगे